ज़िंदगी एक pendulum की तरह होती है। Pendulum के एक side में हार है, दुख है, दर्द है, गम है, पीड़ा है, failures है, setbacks है, और दूसरे side में success है, जीत है, victory है, खुशियाँ ही खुशियाँ हैं। तो welcome back दोस्तों, 100 डेज कम्युनिकेशन Challenge के तेरहवें दिन में आपका स्वागत है। और आज मैं बात करूंगा Life के one of the greatest realization के बारे में जो मुझे महसूस हुआ है। अमेरिका के एक बहुत बड़े entrepreneur हैं और success magazine के director हैं Darren Hardy. उनका मैं एक इंटरव्यू देख रहा था। उस इंटरव्यू में Darren Hardy बताते हैं कि ज़िंदगी एक pendulum की तरह होती है। Pendulum के एक side में दुख है, दर्द है, गम है, पीड़ा है, failures है, setbacks है, और दूसरे side में success है, खुशियाँ ही खुशियाँ हैं, victory है, जीत है। तो अगर pendulum को एक side घुमाएंगे तो वो दूसरी side ज़रूर जाएगी, और एक इस side घुमाएंगे तो इस side ज़रूर आएगी। मतलब अगर आपको Life में success चाहिए, खुशियाँ चाहिए, तो आपको हार की तरफ जाना पड़ेगा, failures की तरफ जाना पड़ेगा, setbacks की तरफ जाना पड़ेगा। बट प्रॉब्लम तभी हो जाती है जब मोस्ट पीपल अपने ज़िंदगी के pendulum को घुमाते ही नहीं है। वो लोग बीच में ही अटके रह जाते हैं और ना ही वो लोग एक तरफ के चीज़ को experience कर पाते हैं और ना ही इस तरफ की चीज़ को experience कर पाते हैं। इन लोगों की ज़िंदगी में प्रॉब्लम तो तभी बन जाती है जब वो लोग ना ही failures चाहते हैं, ना ही दुख चाहते हैं, ना ही दर्द चाहते हैं, और बिना ये सब के वो लोग success हासिल करना चाहते हैं। बट ये तो इम्पॉसिबल है ना। जैसे मैंने आपको बताया कि pendulum के एक side में success है और दूसरी side में failures है। आपको इधर जाने के लिए इधर जाना ही पड़ेगा, इसके अलावा कोई चारा ही नहीं है। You know, बहुत सारे लोग prayer मांगते हैं, दुआ मांगते हैं मस्जिदों में, मंदिरों में, चर्च में, गिरजाघर में। और prayer में क्या मांगते हैं वो लोग कि हे ऊपर वाले, मुझको दुख ना दीजिए, गम ना दीजिए, failures ना दीजिए, setbacks ना दीजिए। बट आपको लगता है कि पॉसिबल है? बल्कि इंस्टेड उन लोगों को ये दुआ मांगना चाहिए कि हमें गम दे, दुख दे, ठीक है, लेकिन उन्हें सहने की ताकत दे, because ज़िंदगी है तो गम और दुख तो होगा ही। ये कैसी दुआ है, ये कैसा prayer है? आपको लगता है कि आप जब तक जिंदा हो आपके Life में गम और setbacks और failures नहीं आएंगे? इम्पॉसिबल है। बट फिर भी पता नहीं लोग ऐसा क्यों करते हैं, ये समझ के बाहर है। आपको खुशी चाहिए तो आपको दर्द उठाना पड़ेगा। You know, एक तुर्की का एक फेमस कहावत है कि आप जब तक एक ख़राब सेब को नहीं खाएंगे तब तक एक अच्छा सेब का मज़ा कैसा होता है वो पता नहीं चलेगा आपको। मुझे लगता है कि I hope कि मैं ये मैसेज आप तक पहुंचा पाया, ये पावरफुल रियलाइजेशन आप तक पहुंचा पाया। तो आज के लिए इतना ही। यार वीडियोज़ को आप लोग शेयर नहीं करते हैं, प्लीज़ लोगों के साथ शेयर कीजिए ताकि मेरा मोटिवेशन और बढ़े, ताकि मैं और पावरफुल मैसेज आप तक पहुंचा सकूं और अपना कम्युनिकेशन को भी इम्प्रूव कर सकूं, अपने जर्नी को बेटर बना सकूं। मेरे साथ आप लोग भी बेटर बनेंगे। आज के लिए इतना ही। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank you so much.